हेलो, वेलकम, नमस्ते, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Narain's Corner में। मैं नारायण आपका स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि आज जिस विषय पे हम लोग चर्चा लेके आए हैं आपके सामने, वो विषय बड़ा ही चर्चित है। यूट्यूब पे बहुत सारे लोगों ने उस पर वीडियो बना रखी है, बहुत सारी इस पे चर्चाएं हो चुकी हैं और इसी चर्चा को मैं आज एक दूसरे तरीके से आप लोगों के समक्ष पेश करने के लिए लाया हूं। जब हम लोग कहीं पर भी वेल्थ क्रिएट करते हैं तो वो किस रूप में होती है? क्या मकान खरीदना एक वेल्थ क्रिएशन हो सकता है? आज हम जिस दो चीजों की तुलना करेंगे वो है कि यदि एक व्यक्ति अपना मकान लेता है या मकान में इन्वेस्टमेंट करता है, वो व्यक्ति ज्यादा wealthy कहलाएगा या फिर एक व्यक्ति जो किराए के मकान में ही रह रहा है लेकिन वो मकान नहीं खरीदता, वो एक एसेट नहीं परचेज कर रहा, लेकिन वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है और वही इन्वेस्टमेंट उसको एक वेल्थ बनाने की कोशिश कर रही है। आप में से बहुत सारे दर्शक बहुत सारी वीडियो देख के ये अपने बारे में विचारधारा बना चुके होंगे कि जी हाँ, मकान लेना ही एक सबसे श्रेयकर तरीका है आज के ज़माने में वेल्थ क्रिएट करने का, निश्चित रूप से हो सकता है। लेकिन क्या इसका एक दूसरा पहलू भी है? क्या मकान खरीदना या मकान ना खरीद के इन्वेस्टमेंट करना, दोनों में से बेहतर तरीका कौन सा है वेल्थ क्रिएट करने का? वेल्थ क्रिएट करना और रिच होना, ये दोनों अलग-अलग पहलू हैं, ये दोनों कभी भी एक जैसे नहीं हो सकते। बहुत सारे लोग इसमें ये सोच लेते हैं कि रिच होना, wealthy होना एक ही बात है, लेकिन ऐसा है नहीं। आप रिच हो सकते हैं लेकिन wealthy हो ये जरूरी नहीं, लेकिन अगर आप wealthy हैं तो आप रिच अपने आप होंगे। इसको समझने के लिए मैं आपको अपनी स्लाइड की तरफ लेके चलूंगा और वहां पे आपको दोनों धारणाएं पूरी तरीके से खुल के समझाऊंगा कि किस तरीके से एक व्यक्ति अगर कोई लोन लेता है और एक मकान खरीदता है तो वो ज्यादा सक्सेसफुल कहलाएगा लोन लेने के 15 या 20 साल बाद, या फिर एक व्यक्ति जो किराए के मकान में ही रह रहा है, उसके पास अपना कोई मकान नहीं है, लेकिन वो डिसिप्लिनरी रूप से कुछ इन्वेस्टमेंट करता है तो वो ज्यादा wealthy कहलाएगा। समझने के लिए चलते हैं अपनी स्लाइड की तरफ। स्लाइड पे चलने से पहले आप सभी दर्शकों से एक सविनय निवेदन कि प्लीज वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, जिससे आपको सभी वीडियो समय पे और सुचारू रूप से प्राप्त होती रहे। ज्ञान बढ़ाने के लिए वीडियो पर बने रहिए और आगे चलते हैं अपनी स्लाइड की तरफ और जानकारी एकत्रित करते हैं। आओ कुछ नया सीखो में कि आज वेल्थ क्रिएट क्या होती है।
तो ये है वो एक्सेल शीट जिस पे हम लोग अभी समझेंगे कि किस तरीके से दो व्यक्ति हैं। अब यहाँ पे हम दो व्यक्ति इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक व्यक्ति जो है वो किराए के मकान पे रहता है यहाँ पे, और दूसरा व्यक्ति किराए के मकान छोड़ के अब वो ईएमआई पे चला जाता है, यानी कि वो अपना घर खरीद लेता है। घर कैसे खरीदता है, यहाँ पे आप देखिए 50 लाख रुपए का वो कोई घर खरीदता है, कॉस्ट ऑफ हाउस 50 लाख रुपए का कोई घर खरीदता है।
जिस पे जब वो बैंक से लोन लेगा तो 40 लाख रुपए का उस पर बैंक पे लोन मिलेगा, क्योंकि 20 परसेंट ओन कंट्रीब्यूशन उसको दिखाना ही पड़ेगा, यानी 10 लाख रुपए तो उसे अपनी पॉकेट से पेड दिखाने पड़ेंगे, बाकी 40 लाख रुपए वो बैंक से लोन लेगा। इसी 40 लाख रुपए पे एक परसेंट फीस और इंश्योरेंस भी लेगा, दो परसेंट जो ऑन एन एवरेज आता है। यानी कि यहाँ पे अस्सी हज़ार और चालीस हज़ार रुपये इन पे जीएसटी अगर जोड़ेंगे तो ये सैंतालीस हज़ार दो सौ और चौरानवे हज़ार चार सौ, यानी कि एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ रुपये की तो उसकी वो चार्जेस पे करेगा अगर कोई लोन लेता है तो। प्लस दस लाख रुपए यहाँ पे उसकी पॉकेट से जा रहे हैं, तो ये एक लाख इकतालीस हज़ार भी उसकी पॉकेट से ही गए हैं एक तरीके से स्टार्टिंग में पहले जब ये लोन ले रहा है, तो ग्यारह लाख इकतालीस हज़ार छः सौ रुपये तो एक तरीके से उसका कॉस्ट ऑफ बोरोइंग है ही, ये कॉस्ट ऑफ बोरोइंग है इसकी। अब अगर हम यहाँ पे और आगे मान लेते हैं कि 11 परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे कोई घर खरीदता है, देखिए यहाँ पे मैं प्राइम होम लोन की बात नहीं कर रहा, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ एक मिडिल क्लास फैमिली का व्यक्ति जो एक ऐसा घर खरीद रहा है पचास लाख रुपए का जिसका नक्शा नहीं है, जिसकी प्रॉपर्टी की चेन में पीछे जीपीए है, तो वो अफोर्डेबल हाउसिंग में जाएगा। अफोर्डेबल हाउसिंग में रेट थोड़ा सा प्राइम हाउसिंग की वजह से अगर उससे कंपेयर करें तो ज़्यादा होता है। किसी नक्शे वाली प्रॉपर्टी पे कोई भी बैंक आपको नौ परसेंट पे रेट पे लोन दे देता है। अगर आपकी इनकम बहुत अच्छी है या पीछे कोई जनरल पावर अटॉर्नी पे कोई प्रॉपर्टी सेल नहीं हुई पिछले तेरह से पंद्रह साल के बीच में, तो बैंक आपको अच्छे रेट पे लोन दे देते हैं। लेकिन वहीं अगर पंद्रह साल के भीतर, यानी कि जब आप लोन ले रहे हैं उससे पंद्रह साल तक के पीछे अगर जाएंगे, उसमें कहीं पे जनरल पावर अटॉर्नी पे ट्रांजैक्शन है या उस प्रॉपर्टी का नक्शा उस अथॉरिटी से अप्रूव नहीं है, तो वो फिर प्राइम सेगमेंट में नहीं जाता लोन, फिर वो अफोर्डेबल सेगमेंट में जाता है, जिसका रेट प्राइम लोन से सस्ता नहीं होता, यानी कि महंगा होता है। नक्शे वाली प्रॉपर्टी और सेल डीड से सेल डीड हो रही है, ऐसी प्रॉपर्टी का रेट कम होगा, बशर्ते कि अगर आप कोई जीपीए ट्रांजैक्शन वाली या बिना नक्शे की प्रॉपर्टी आप परचेज करते हैं तो उस पर रेट आपको ज़्यादा देना पड़ेगा इंटरेस्ट का। तो यहाँ पे जो हमारे दिल्ली की अगर बात करें तो ऑलमोस्ट 75 परसेंट प्रॉपर्टीज़ जिन पे नक्शा नहीं है वो अफोर्डेबल हाउसिंग में जाती हैं, तो उनका वॉल्यूम ज़्यादा है। रेट ऑफ इंटरेस्ट 11 परसेंट हम अफोर्डेबल में लेते हैं। 20 साल का मैंने यहाँ पे एवरेज लोन लिया है, 15 साल भी होता है, 25 साल भी लोग लेते हैं, लेकिन मैं एन एन एवरेज अगर बीच का कोई मध्यम निकालूं तो मध्यांतर में 20 साल के लिए मैंने इसका लोन की अवधि मानी है। तो यानी कि अगर कोई लोन जनवरी इस साल 2023 में स्टार्ट करता है तो 12 महीने ईएमआई वो देगा चार लाख पचानवे हज़ार रुपये की।
इकतालीस हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपये की ई एम आई होगी उसकी चालीस लाख रुपए के लोन पे। यहाँ पे हमने चालीस लाख रुपए का लोन लिया है, अब उसकी ई एम आई वो एक महीने की होगी इकतालीस हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपये की। अब ये इकतालीस हज़ार दो सौ अट्ठासी कहाँ से है? बहुत सारे मेरे दर्शक पूछते हैं कि आपने ई एम आई कहाँ से निकाली। देखिए, ई एम आई निकालने के लिए बहुत सारे ऐप और बहुत सारी वेबसाइट आजकल ऑनलाइन आपको सर्विस दे रही हैं कि आप सिर्फ गूगल पे टाइप करिए ई एम आई कैलकुलेटर और वो बता देंगे आपको। सिर्फ वहाँ पे लोन अमाउंट और रेट ऑफ इंटरेस्ट और टेन्योर डालना होता है। तो वो यहाँ पे भी मैंने उसी माध्यम से निकाला है इकतालीस हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपये। और साल में जो पेमेंट जाएगी, यानी कि इकतालीस हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपये अगर वो महीने की ई एम आई दे रहा है, यानी एक साल के चार लाख पचानवे हज़ार चार सौ छप्पन रुपये की वो पेमेंट करेगा। इस हिसाब से यहाँ पे नीचे पूरा शेड्यूल बना हुआ है। शेड्यूल में आप देखिए कि यहाँ पे प्रिंसिपल है और इंटरेस्ट है, इन दोनों को जब कंबाइन करेंगे तो ईएमआई आ जाती है। यानी साल का जो प्रिंसिपल है वो अट्ठावन हज़ार है और इंटरेस्ट चार लाख सैंतीस हज़ार। अब देखिए यहाँ पे भी मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा देता हूँ, जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियोस में आप लोगों को इस बारे में जानकारी दी थी कि जब इंटरेस्ट लगता है वो रिड्यूसिंग बैलेंस पे लगता है, यानी कि जितना आपका आउटस्टैंडिंग होगा उस पर आपको इंटरेस्ट देना होगा। पहले साल चालीस लाख पे लगा चार लाख सैंतीस हज़ार। अब आपने यहाँ पे प्रिंसिपल भी पे किया है क्योंकि ईएमआई तो सेम रहेगी, तो अगर साल के अंत में बारह ईएमआई देने के बाद आपका जो बैलेंस रह जाएगा thirty nine lakh forty one thousand रह जाएगा, चालीस लाख से कम, यानी कि वन पॉइंट फोर सिक्स आपने लोन रिपेमेंट करी है। अब यही जो क्लोजिंग बैलेंस है ये आपका ओपनिंग बैलेंस हो जाता है। तो जब अगले साल आप ये सारी ईएमआई जो है दे देंगे तो आपका लोन बचेगा अड़तीस लाख रुपए। तो ब्याज यानी कि पहले महीने जो चालीस लाख पे लग रहा था, अब वो आपका चौबीस महीने बाद पच्चीसवें महीने में अड़तीस लाख छिहत्तर हज़ार रुपये लगेगा। तो इंटरेस्ट जो है आपका कम होता जाता है, यानी कि चार लाख सैंतीस हज़ार रुपये सालाना इंटरेस्ट घट के अब चार लाख बाईस हज़ार, चार लाख चौदह हज़ार, ये कम होता रहेगा हर साल। और प्रिंसिपल जो है ये प्रिंसिपल आपका हर साल बढ़ता जाएगा, क्योंकि आपका ब्याज आउटस्टैंडिंग अमाउंट पे लगता है, फ्लैट पे नहीं लगता है। रिड्यूसिंग बैलेंस पे हमेशा आउटस्टैंडिंग पे ब्याज लगेगा। इस हिसाब से देखें तो जो 2023 में लोन लिया है वो ख़त्म होगा 2042 में। अब यहाँ पे रिवर्स सिचुएशन आ जाएगी, 100% लोन रिपेड हो चुका है, चार लाख सतासठ हज़ार, सिक्सटी सेवन थाउजेंड ये आपका प्रिंसिपल अमाउंट है। और ब्याज आप देख रहे हैं आखिरी के साल में सिर्फ अट्ठाईस हज़ार रुपये का ब्याज आप पे करेंगे, यानी कि रिवर्स हो गई सिचुएशन सारी, लेकिन ईएमआई आपकी कंस्टेंट रहती है, सेम रहती है। ये तो हो गया हमारा लोन का शेड्यूल।
अगर आप चाहेंगे, जो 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 मेरे दर्शक ये एक्सेल शीट चाहते हैं, मुझे कमेंट में एक, एक बार लिख दें, मैं उनके मेल आईडी पे ये आपको लिंक बना के ये ये जो एक्सेल शीट है मैं ये आपसे शेयर भी कर लूँगा ताकि आप इसको और भली भांति अच्छी तरीके से समझ सकें। आप कमेंट बॉक्स में जाके मुझे कमेंट करके लिख दीजिए कि आपको ये शीट चाहिए, मैं आपको ये शीट आपके मेल आईडी पे भेज दूँगा। तो यहाँ पे हमने लोन को समझ लिया कि एक व्यक्ति जो यहाँ पे पचास लाख रुपए का लोन लेता है, बीस परसेंट यानी दस लाख रुपए अपनी पॉकेट से पहले कॉन्ट्री भी करेगा और चालीस लाख रुपए का लोन लेगा, उसके बाद एक लाख चालीस हज़ार रुपये के चार्जेस भी पे करेगा और अपना मकान खरीद लेगा। अब हम चलते हैं असली सिचुएशन कंपैरिजन पे। ये हमारी पहले पाँच साल की कंपैरिजन है। यहाँ पे दो व्यक्ति हैं, व्यक्ति ए और व्यक्ति बी। अब यहाँ पे ए व्यक्ति जो है वो रेंट पे है और बी व्यक्ति जो है उसने अपना घर खरीद दिया है। अब ये जो ए व्यक्ति है ये साल का रेंट पंद्रह हज़ार रुपये के हिसाब से देता है, एक लाख अस्सी हज़ार रुपये। और हमारा व्यक्ति बी जो अभी पीछे लोन लेके आया है वो भी पहले रेंट पे था, तो ये चार लाख पचानवे हज़ार चार सौ पचास रुपये की ई एम आई हर साल पे कर रहा है। अब ये रेंट पे नहीं कर रहा, इसलिए यहाँ पे इसकी देनदारी चार लाख पचानवे हज़ार की है। लेकिन जो हमारा ए व्यक्ति है वो बेचारा अभी भी एक लाख अस्सी हज़ार रुपये साल का रेंट पे कर रहा है, क्योंकि पंद्रह हज़ार रुपये महीने का किराया भी है उसका। अब ए जो है यहाँ पे तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये बचा लेता है, क्योंकि ए और बी की हो गई है जनाब लड़ाई। ए ने कहा कि मैं तो अभी मकान खरीदूंगा नहीं, आप खरीद लें भाई साहब, बी भाई साहब। और बी भाई साहब कहते हैं कि मैं मकान खरीद रहा हूँ, आप किराए पे रहिए, देखते हैं बीस साल बाद कौन प्रॉफिट में रहेगा। इंटरेस्टिंग। अब यहाँ से दोनों ए और बी व्यक्ति ने यात्रा आरंभ करी। अब बी, अब ए कह रहा है कि ठीक है, अगर मैं मकान ले लेता आपके साथ तो चार लाख पचानवे हज़ार रुपये मैं पे कर रहा होता इस समय। अब मैं पे नहीं कर रहा, यानी कि मैं तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये बचा रहा हूँ। पहले साल उसने तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये बचाए। अभी ए व्यक्ति जो है ये थोड़ा सा समझदार था, इसने क्या किया कि ये तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये जो उसने ईएमआई ना देने की वजह से बचाए, जो बी तो व्यक्ति दे रहा है उसने तो चार लाख पचानवे हज़ार रुपये पे कर दिए, लेकिन एक लाख अस्सी हज़ार रुपये उसने दिए रेंट में, और ईएमआई का जो डिफरेंस है बी से तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये का, ये इसने एफडी में डाल दिया। बड़ा सेफ इंटरेस्ट है। यहाँ पे ये बीस साल की एफडी कर देता है, बीस साल बाद इसके बारह लाख बीस हज़ार रुपये हो जाएंगे। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। बी, बी व्यक्ति कहता है तू तो बेवकूफ़ है भाई, तुझे पता ही नहीं है अपना घर क्या होता है। चलिए जी, आने वाले पाँच साल तक सिचुएशन ऐसे ही चलती रहती है। जो व्यक्ति बी है वो चार लाख पचानवे हज़ार रुपये साल का ही दे रहा है, क्योंकि ईएमआई तो नहीं चेंज होती। हम यहाँ पे ये मान लेते हैं कि ईएमआई चेंज नहीं हो रही है इसकी, और ये चार लाख पचानवे हज़ार रुपये ही हर साल पे कर रहा है। लेकिन जो व्यक्ति ए थे, जो महाशय, उनका दस परसेंट हर साल का रेंट भी तो बढ़ रहा है।
तो अगले साल, दूसरे साल सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये का रेंट हो जाता है, दस परसेंट बढ़ के, तो एक लाख अट्ठानवे हज़ार रुपये साल का दे रहे होते हैं। फिर यही सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये महीने से अट्ठारह हज़ार एक सौ पचास हो जाता है, दस परसेंट बढ़ के, तो यहाँ पे दो लाख सत्रह हज़ार रुपये वो अगले साल पे, तीसरे साल में पे करते हैं। फोर्थ ईयर में फिर दस परसेंट बढ़ जाता है उनका किराया, तो वो दो लाख थर्टी नाइन थाउजेंड का फिर से वो पे करते हैं। और पाँचवें साल में जी भाई साहब फिर से रेंट बढ़ जाता है, तो वो दो लाख तिरसठ हज़ार रुपये का रेंट पे करते हैं। लेकिन ये भाई साहब कंस्टेंट चार लाख पचानवे हज़ार रुपये में शांति से ई एम आई दिए जा रहे हैं। पाँचवें साल में हमारे ए भाई साहब की थोड़ा सा दिमाग खुलता है और ऑन एन एवरेज हर व्यक्ति पाँच साल बाद किराए के मकान को चेंज कर लेता है, हम ये मान के चलते हैं, क्योंकि भैया इक्कीस हज़ार रुपये का किराया हो गया, बाईस हज़ार रुपये का, अब नया मकान ढूंढ लिया जाए, थोड़ा सस्ता ढूंढ लिया जाए। तो यहाँ पे छठे साल में आप देखें, छठे साल में वो सोलह हज़ार रुपये के किराए पे आ जाते हैं वापस। पहले वो दे रहे थे बाईस हज़ार रुपये का किराया, लेकिन अब वो कहते हैं भाई ये किराया बहुत ज़्यादा हो गया, किराया कम करते हैं, नई प्रॉपर्टी ढूंढते हैं किराए की और सोलह हज़ार रुपये किराए पे चले जाते हैं। अब वो एक लाख बानवे हज़ार रुपये साल का दे रहे हैं, पिछले साल तक तो दो लाख तिरसठ हज़ार रुपये दे रहे थे, बाईस हज़ार का रेंट दे रहे थे, इसलिए अब वो फिर दूसरी प्रॉपर्टी, सस्ती प्रॉपर्टी ढूंढते हैं, लेकिन पंद्रह हज़ार रुपये वाली नहीं मिलती। पाँच साल बाद उन्हें थोड़ा एक हज़ार रुपये महंगी मिलती है, अरे ठीक है, लेकिन इनकी ई एम आई सेम है, वो मुस्कुराते हुए रोज़ सुबह निकल जाते हैं, अरे तुम किराए पे ही रहोगे, कोई बात नहीं। चार लाख पचानवे हज़ार रुपये की ई एम आई उन्होंने जो है सिक्स ईयर में पे करी और इन्होंने रेंट पे किया एक लाख बानवे हज़ार रुपये का। फिर ए ने क्या किया, वही काम कि जो पैसे ई एम आई में जा रहे थे उसको बचाया और तीन लाख तीन हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर दिए। कितने साल के लिए? अब ये छठे साल में है तो बीस साल के लिए तो करेंगे नहीं, तो इन्होंने कर दिए चौदह साल के लिए, क्योंकि भाई हर साल इन्वेस्ट करेंगे तो रेस लग रही है ना बीस साल की, कि बीस साल के बाद कौन कहाँ पे खड़ा होगा, तो हर साल तो बीस साल के लिए कर नहीं सकता, इसलिए हर साल घटते क्रम में एक साल कम की वो एफडी करते जा रहे हैं ए महाशय, और बी महाशय जो है वो वहीं खड़े हुए हैं अपने चार लाख पचानवे हज़ार की ईएमआई दे रहे हैं। ये समझना जरूरी है क्योंकि यहाँ पे जो पहला साल था उसमें बीस साल की ईएमआई होगी, अगले साल उन्नीस साल की, फिर उससे अगले साल अठारह साल की, फिर उससे अगले साल जो है जो एफडी करेंगे ये वो करेंगे से फिर उसके बाद सत्रह, फिर सोलह, फिर पंद्रह, फिर चौदह, फिर तेरह, ऐसे घटते हुए साल में करनी होगी एफडी, क्योंकि बीस साल की एफडी कंस्टेंट नहीं कर सकते अगर बीसवें साल में दोनों को कंपैरिजन करना है तो। लेकिन ईएमआई तो सेम जा रही है, तो ईएमआई तो वहीं रहेगी। दसवें साल बाद फिर ये ग्यारहवें साल में प्रवेश करते हैं और कहते हैं भाई फिर से हम सस्ती प्रॉपर्टी ढूंढते हैं, पाँच साल हो गए, अब सोलह हज़ार की जगह अठारह हज़ार रुपये का किराया मिनिमम इन्हें मिला एक प्रॉपर्टी का, तो ये फिर वहाँ पे आ गए, क्योंकि भाई दस साल बाद किराया भी तो बढ़ गया ना ऑन एन एवरेज। मिनिमम किराया जो पहले पंद्रह हज़ार रुपये होता था वो मिनिमम अट्ठारह हज़ार रुपये से कम पे नहीं मिलेगा ग्यारहवें साल में।
लेकिन ग्यारहवें साल में भी ईएमआई उनकी चार लाख पचानवे हज़ार ही है और फिर से पाँच साल तक उसी किराए पे रहता है। यहाँ पे ईएमआई उसकी नहीं बदलती, यहाँ पे वो व्यक्ति जो है ईएमआई चार लाख पचानवे हज़ार रुपये की ही दे रहा है। ये व्यक्ति पाँच साल बाद फिर से वही दस परसेंट का किराया बढ़ता है, फिर उन्नीस हज़ार आठ सौ, दो लाख सत्रह हज़ार, मार्च की उन्नीस हज़ार आठ सौ से इक्कीस हज़ार सात सौ अस्सी रुपये महीना, फिर तेईस हज़ार रुपये अगले साल, चौथे साल और पाँचवें साल में छब्बीस हज़ार रुपये के किराए पे पहुँच जाते हैं। अब ये फिर कहते हैं कि भाई अब पंद्रहवां सोलहवां साल लग रहा है, अब यहाँ पे फिर से प्रॉपर्टी चेंज करते हैं, लेकिन क्या करें, अब बीस हज़ार रुपये का मिनिमम किराया पहुँच गया जो पंद्रह हज़ार रुपये पे यात्रा शुरू करी थी पहले साल की। अब कि प्रॉपर्टी के रेट बढ़ रहे हैं, किराया बढ़ रहा है, तो सोलहवें साल में मिनिमम वो बीस हज़ार रुपये के किराए पे जाते हैं। बी जो है वो कहता है अभी भी कि देख ले मेरे तो ई एम आई सेम है, तेरा देख अभी कितना किराया दे चुका, लेकिन किराया जा रहा है कुएं में, तेरे को तो प्रॉपर्टी मिली नहीं ना भाई, फ़ायदे में तो मैं हूँ, मैं तो प्रॉपर्टी लेके बैठा हूँ, और मेरा देख ले तीन चार लाख पचानवे हज़ार साल के जा रहे हैं, शांति से सोलह साल निकल गए, सत्रहवें साल में फिर से वही दस परसेंट की किराया बढ़ोतरी, और बीसवें साल के अंत में आके ये व्यक्ति जो बचत होती है अपनी चार लाख पचानवे हज़ार रुपये जो ई एम आई में देता, उसकी जगह तीन लाख इक्यावन हज़ार रुपये का किराया देता है और एक लाख चौवालीस हज़ार रुपये बी से जो उसने कंपैरिजन में बचाए थे उसको इन्वेस्ट कर देता है एक साल के लिए, क्योंकि हम यहाँ बीस साल का कंपैरिजन ले रहे हैं। अब ये एक लाख चौवालीस हज़ार रुपये ये बीस साल के लिए इन्वेस्ट नहीं कर सकता, ये सिर्फ एक साल के लिए करेगा। इसी तरीके से उन्नीसवें साल में इसने सिर्फ दो साल के लिए इन्वेस्ट करे थे, एक लाख अट्ठ एक लाख छिहत्तर हज़ार रुपये उसने इन्वेस्ट करे, तो दो साल में वो दो लाख एक हज़ार रुपये हुए, राइट। तो इस तरीके से दोनों व्यक्तियों ने बीसवें साल में फिर से एक शाम को पार्टी करी और ज़रा लेखा जोखा निकाला कि कौन प्रॉफिट में रहता है। यहाँ पे जब उन्होंने हिसाब लगाया तो ए कहता है भाई मैंने तेरे से कंपैरिजन करके हर साल का रेंट पे किया, यानी कि मैंने लगभग लगभग पचास लाख रुपए का रेंट पे कर दिया आज तक। ये पचास लाख पचपन हज़ार रुपये का जो है ये किराया है इसका बीस साल का। और ये कहता है मैंने निन्यानवे लाख रुपए की ई एम आई पे करी है, समझ रहे हो आप, यानी कि अड़तालीस लाख तिरपन हज़ार रुपये मैंने बचाए हैं। ए कहता है मैंने अड़तालीस लाख तिरपन हज़ार रुपये बचा लिए, तूने अड़तालीस हज़ार तिरपन हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लेके प्रॉपर्टी भी तो ले ली मैंने। वो बी व्यक्ति कहता है कि मैं ई एम आई पे करता रहा, ठीक है मैंने तेरे से ज़्यादा अड़तालीस लाख रुपए ज़्यादा खर्च कर दिए, लेकिन प्रॉपर्टी भी तो हो गई, तेरे पास तो प्रॉपर्टी भी नहीं है, तू तो खाली आता है भाई।
अब ए व्यक्ति कहता है कि ठीक है बी भाई, आपने दस लाख रुपए तो उस समय पे करे थे अपनी जेब से और एक लाख इकतालीस हज़ार रुपये के चार्जेस भी पे करे थे, मैंने वो चार्जेस पे नहीं करे और जो पैसा आपने वहाँ पे पे किया था ना, वो पैसा मैंने एफडी में डाल दिया था बीस साल के लिए, क्योंकि वो तो पहले महीने में ही खर्च हो गए थे। तो बीस साल के लिए मैंने इस पैसे को एफडी में डाला। अब वो मेरे ग्यारह लाख इकतालीस हज़ार छः सौ रुपये आप जानते हैं, बीस साल में वो बन गए चौवालीस लाख रुपए। बी कहता है कोई बात नहीं, चौवालीस लाख रुपए बन गए, कोई बात नहीं। कह रहा है जो डिफरेंस था, जो आपका डिफरेंस था, आपने ईएमआई में मेरे से अड़तालीस लाख रुपए ज़्यादा पे करे, मैंने तो कम पे करे, मैं तो पचास लाख रुपए का सिर्फ किराया दिया है, आपने निन्यानवे लाख रुपए पे करे हैं सर, आप मुझसे अड़तालीस लाख रुपए ज़्यादा थे। मैंने वो अड़तालीस लाख रुपए जो एफडी में डाले थे ना, यहाँ पे जो ये एफडी का है ये बोर्ड किया हुआ है मैंने, ये वो हर साल जो वो बचा रहा था, बीसवें साल में आके ये अड़तालीस लाख रुपए जो इसने एफडी में बचाए थे, बी महाशय के कंपैरिजन में ये अड़तालीस लाख बन जाते हैं एक करोड़ बारह लाख रुपए। कमाल हो गया, यानी कि चवालीस लाख रुपए ये और एक करोड़ बारह लाख रुपए ये। तो ए व्यक्ति कहता है भाई मेरी तो बचत हो गई लगभग लगभग डेढ़ करोड़, एक करोड़ छप्पन लाख के आसपास की। बी व्यक्ति कहता है कि ठीक है कोई बात नहीं, मेरी प्रॉपर्टी के रेट भी तो बड़े हैं, वो कहाँ है, वो भी लगा लेते हैं। पचास लाख की प्रॉपर्टी थी, उसको हम हर पाँच साल में बीस परसेंट जो कि हाईएस्ट अमाउंट है एप्रिसिएशन का प्रॉपर्टी का, अब हमने वहाँ पे बीस परसेंट प्रॉपर्टी का रेट हर पाँच साल में बढ़ाया है, तो वो बीस पाँचवें साल में साठ लाख की हो गई। वही पचास लाख की प्रॉपर्टी साठ लाख की थी पाँच साल बाद, फिर दस साल बाद हो गई बहत्तर लाख की, फिर वो पंद्रह साल बाद हो गई छियासी लाख चालीस हज़ार रुपये की, और फिर बीस साल में वो हो गई एक करोड़ तीन लाख रुपए की। अब यहाँ पे बी कहता है कि भाई साहब ये एक करोड़ तीन लाख की मेरी प्रॉपर्टी है, तेरे पास क्या है, तेरे पास तो प्रॉपर्टी भी नहीं है। देख मेरी वो पचास लाख की प्रॉपर्टी बीस साल बाद डबल हो गई, एक करोड़ तीन लाख अड़सठ हजार रुपए की है। अब वो दोनों जो है अपना कंपैरिजन करते हैं, यहाँ पे है रिजल्ट। एक करोड़ छप्पन लाख रुपए इन्वेस्ट करके उसने बचाए बीस साल में, और प्रॉपर्टी की वैल्यू थी एक करोड़ तीन लाख रुपए बीस साल बाद, यानी कि जिसने इन्वेस्ट किया उसने बावन लाख सत्तर हजार चार सौ नब्बे रुपए का प्रॉफिट कमाया। कंपैरिजन की अगर वो प्रॉपर्टी खरीद लेता तो वो भी बावन लाख रुपए के लॉस में होता।
यहाँ पे आपको एक चीज़ समझाने की जो एक कोशिश है वो सिर्फ इतनी है कि जो प्रॉपर्टी में जो इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं वो किस रेट में बढ़ रही है, और अगर 20 साल बाद आप उस प्रॉपर्टी के अगेंस्ट जो भी आप ले रहे थे उस डिफ्रेंशिएट का पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं तो आप कितने पैसे बचा सकते हैं। ये ज़्यादा हो सकता है, कम तो नहीं होगा क्योंकि हमने लोएस्ट रखा है सेवन परसेंट इंटरेस्ट रेट, जो कि आज की रेट में अगर लोग म्यूचुअल फंड में डालते हैं तो जाहिर सी बात है बारह से तेरह परसेंट का एवरेज एनुअल रिटर्न है। तो वो यहाँ पे हमने नहीं किया, लेकिन हाँ प्रॉपर्टी का रेट हमने बीस परसेंट लिया है, कहीं पे बारह परसेंट एप्रिसिएशन है, कहीं पे आठ परसेंट है, कहीं पे पच्चीस परसेंट भी है, लेकिन हमने एवरेज अगर हम निकालते तो वो पंद्रह परसेंट के आसपास आ रहा था। फिर भी प्रॉपर्टी का रेट हमने बीस साल बीस परसेंट लिया है हर पाँच साल बाद, जो कि हायर साइड है। भाई प्रॉपर्टी वालों को भी निराश नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे दोनों व्यक्तियों का कंपैरिजन अब आपके सामने है। ये एक रिजल्ट है, ये हाइपोथेटिकल गणना है कि व्यक्ति अगर नियमानुसार कोई इन्वेस्टमेंट करता रहे तो प्रॉपर्टी से ज़्यादा अच्छे रिजल्ट ले सकता है। अब हम प्रॉपर्टी लेते क्यों हैं? हम भावनात्मक रूप से जुड़े होते हैं। अब अगर मैं यहाँ पे ये जो प्रॉपर्टी एक करोड़ तीन लाख की है, इसमें से ब्याज को माइनस कर दूं जो उसने बीस साल में ब्याज दिया है, सिर्फ ब्याज, तो आप समझ सकते हैं कि ब्याज उसने जो निन्यानवे लाख रुपए, पचास लाख की प्रॉपर्टी पे अगर मैं लगभग लगभग पचास लाख रुपए माइनस कर दूं तो क्या रहा उसके पास। ये एक कंपैरिजन आप लोगों के सामने मैं रखना चाहता था कि प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट 20 साल बाद और इंडियन मार्केट के हिसाब से इन्फ्लेशन भी इसमें माइनस हुई है, जिसका हमने इम्पैक्ट यहाँ पे इन्वेस्टमेंट पे दिया है। तो यहाँ पे ये दोनों रिजल्ट आपके सामने हैं। अब आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि किस तरीके से किस वे में आपको चलना है। मैं ये नहीं कहता कि लोगों को प्रॉपर्टी नहीं खरीदनी चाहिए। प्रॉपर्टी खरीदना एक भावनात्मक फैसला होता है, हम लोग भावनात्मक रूप से एक प्रॉपर्टी से जुड़ते हैं, एक लगाव होता है। यहाँ पे मैं उस फैक्टर्स को कंसिडर नहीं कर रहा, यहाँ पे सिर्फ मैं नंबर्स और प्रैक्टिकलिटी पे मैं यहाँ पे कंसिडर कर रहा हूँ। तो ये दोनों नंबर्स जो हैं आप लोगों के सामने हैं। Now decision is up to you that which is the best option for you and which is a good way to go forward for next twenty years. Rest on you.
तो ये वो थी सारी जानकारियां जो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेके आया। दोनों पहलुओं को हमने तुलनात्मक रूप से अन्वेषण किया, दोनों का हमने कंपैरिजन किया कि किस तरीके से दोनों व्यक्ति, अगर एक व्यक्ति लोन लेके मकान बनाता है और एक व्यक्ति जो नियम अनुसार डिसिप्लिनरी से एक, एक अनुशासनात्मक रूप से इन्वेस्टमेंट करता है, तो वो 20 साल के लोन के बाद वो व्यक्ति कहाँ पहुंचेगा और 20 साल के बाद वो इन्वेस्टमेंट करने वाला कहाँ पहुंचेगा।
ये दोनों में से wealthy कौन है ये मैं आप पे छोड़ता हूँ, क्योंकि हर किसी के लिए वेल्थ क्रिएशन अपने लिए अलग-अलग धारणा हो सकती है। मेरे लिए सफल होना क्या हो सकता है, मेरे पास एक अच्छी गाड़ी हो, मेरे पास एक अच्छा मकान हो और मेरे पास अकाउंट में पचास हज़ार से ऊपर बैलेंस हो, तो मैं अपने आप को रिच समझूंगा। ये मेरी धारणा है। लेकिन कुछ लोगों की धारणा होती है कि मेरे पास एक ऐसी प्रॉपर्टी हो या एक ऐसी एसेट हो जो एसेट मैं कमाऊं या ना कमाऊं वो ऑटोमेटिकली अपना पैसा जनरेट करती रहे। मतलब समझ रहे हैं आप कि अगर आप आज जॉब कर रहे हैं, आज आप व्यापार कर रहे हैं, अगर भगवान ना करे कि अगर आप एक महीने के लिए, दो महीने के लिए या तीन महीने के लिए वो काम करना बंद कर दें या ना कर पाए, तो क्या आपका घर चल पाएगा? क्या आपकी एसेट्स कम होंगी या वो एसेट ऑटोमेटिकली आप काम कर रहे हो या ना कर रहे हो अपने आप काम कर रही हैं आपके लिए? वेल्थ क्रिएशन उसे कहते हैं। एक व्यक्ति रिच है, वो मर्सिडीज गाड़ी में घूम रहा है, एक अच्छा मकान है, लेकिन वो इतना ही ईएमआई के अंदर बर्डन में है, यानी कि कमाई जितनी हो रही है उतनी उसकी ईएमआई भी जा रही है, तो उसको हम wealthy होना नहीं कह सकते, उसको सिर्फ हम रिच कह सकते हैं क्योंकि उसके पास एसेट्स क्रिएट तो हो रही हैं लेकिन वेल्थ क्रिएट नहीं हो रही। वेल्थ क्रिएट उसे कहते हैं कि अगर आप काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आपका पैसा आपके लिए खुद पैसा कमा रहा है, तो उसे वेल्थ क्रिएशन कहते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, ये जानकारी आपको ज्ञानवर्धक और रोचक लगी होगी। प्लीज वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि आपको सभी वीडियो समय पे और सुचारू रूप से मिलती रहे। तो इसी तरीके की वीडियो लेके हम आपके सामने फिर से उपस्थित होंगे। आप कमेंट बॉक्स में जाके मुझे बता सकते हैं कि किस और विषय पे आप और ज्ञान लेना चाहते हैं या किसी और विषय में आपको और क्या नॉलेज लेने की आपको इच्छा है। आप कमेंट बॉक्स में जाके मुझे कमेंट में लिख दीजिए कि किस विषय पे आप वीडियो देखना पसंद करेंगे, मैं उस वीडियो को लेके आने की पूरी कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।